Hello students, today we are going to continue chapter 3 that is current electricity. इसमें आज हम देखेंगे Meter Bridge के बारे में जानकारी, Meter Bridge का कंस्ट्रक्शन कैसा होता है, फिर उसके principle को डिस्कस करेंगे हम लोग, बाद में उसमें यूज़ करने वाले फॉर्मूले को हम लोग डिराइव करेंगे, फिर प्रैक्टिकल मेथड पढ़ेंगे कैसे उसको यूज़ करते हैं। Then we will come to observation table. उसमें जो Observation table यूज़ करते हैं प्रैक्टिकल में उसको हम बनाना सीखेंगे, और सबसे लास्ट में उस प्रैक्टिकल को करने में जो Precautions ली जाती हैं उनके बारे में हम पढ़ेंगे। इस इंस्ट्रूमेंट को Meter Bridge कहा जाता है। इसमें जो 4 नंबर का जो वुडन बोर्ड है वो बेस स्ट्रक्चर होता है। इसके ऊपर 1 मार्क्ड एल शेप्ड स्ट्रिप्स होती हैं जो कॉपर की बनी होती हैं। फिर 2 नंबर पे प्लेन स्ट्रिप दिखाई गई है इसमें। नेक्स्ट कनेक्टिंग स्क्रूज जो हैं वो 3 नंबर से दिखाए गए हैं। और मीटर स्केल, 1 मीटर लंबी एक स्केल उसमें लगी होती है जो 5 नंबर पे इसमें दिखाई गई है। और 6 मार्क्ड जो वायर है वो 1 मीटर लंबी वायर होती है जो मैंगनीन या कॉन्स्टेंटन की बनी होती है। हमने इसमें एक सिंपल स्केच से Meter Bridge को दिखाया हुआ है। इसमें मेन वायर एसी है और ये दो हैं एल स्ट्रिप्स, ये है बीच की कॉपर स्ट्रिप, और यहाँ पे एक बैटरी लगाई हुई है एसी के बीच में, है ना। अब हम इनको एक एक करके सब चीज़ों को समझेंगे। तो ये सबसे पहले जो इसका नाम है Meter Bridge, ये इस तरह से क्यों पड़ा? क्योंकि इसमें 1 मीटर लंबी वायर होती है और ये व्हीट स्टोन ब्रिज के principle पे काम करती है, इसीलिए इसका नाम Meter Bridge हो गया है ना। तो ये पहला पॉइंट हमको समझना है। नेक्स्ट, इसको कहाँ यूज़ करते हैं? इसको यूज़ करते हैं अननोन रेजिस्टेंस निकालने के लिए ना, use to find unknown resistance. कोई भी रेजिस्टेंस जिसकी वैल्यू पता नहीं है उसकी वैल्यू हम Meter Bridge यूज़ करके निकाल सकते हैं। इसमें जो आरबी है वो एक रेजिस्टेंस बॉक्स है, वो इन दो पट्टियों के बीच के गैप में जोड़ा गया है। ये एस एक अननोन रेजिस्टेंस है और ये पूरी की पूरी वायर एक एसी वायर है जो Meter Bridge में लगी रहती है। ये पूरा स्ट्रक्चर एक वुडन प्लैंक पे रहता है। अब इसमें हमने ए और सी के बीच में एक बैटरी जोड़ दी है, है ना, जिसको कि हम बी लिख देते हैं या ई लिख देते हैं, ठीक है। ये हुआ ई, और यहाँ पे एक की लगी रहती है, हम इंसर्ट कर देते हैं।
अब हमने Meter Bridge के इस फिगर को हमने व्हीट स्टोन ब्रिज से कंपेयर किया हुआ है। इसमें ए बी सी पूरा का पूरा ये वायर से दिख रहा है। ए से लेकर बी तक का जो लेंथ है वो पी रेजिस्टेंस को डिनोट कर रहा है, ये वाला लेंथ। फिर बी से सी तक का वायर का जो लेंथ है ये क्यू रेजिस्टेंस को शो कर रहा है। फिर ए और डी के बीच में रेजिस्टेंस बॉक्स, उसमें से आर रेजिस्टेंस निकाला गया है तो वो इसको शो कर रहा है ए से डी के बीच में। फिर डी से एस के बीच में अननोन रेजिस्टेंस जिसकी वैल्यू निकालना है वो ये रेजिस्टेंस है, इसकी वैल्यू को शो कर रहा है। और बी और डी के बीच में ये एक गैल्वेनोमीटर लगा हुआ है, यहाँ पे इस तरह से इसको लगाया जाता है गैल्वेनोमीटर को, ये एक की के थ्रू लगाते हैं हम लोग। फिर ए से लेकर सी के बीच में ये ए है और ये सी है, यहाँ पे एक बैटरी कनेक्ट की गई है। तो इस तरह से हमने व्हीट स्टोन ब्रिज का जो ये सर्किट बनाया है, है ना, इस सर्किट को हमने प्रैक्टिकली Meter Bridge में इस तरह से सेट किया हुआ है। ये है कीज, एक की ये है के वन के टू। अब यहाँ पे एक और इंस्ट्रूमेंट यूज करते हैं, that is called device, that is called jockey. ये जो जे वर्ड से दिखाया गया है, इसका एक तरह से एक स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट होता है, है ना, एक पिन जैसा होता है जिसको कि हम वायर के ऊपर चला के बैलेंस पॉइंट पता करते हैं। और बैलेंस मतलब जबकि गैल्वेनोमीटर में करंट नहीं फ्लो हो रही होगी तो हम उसको बैलेंस पॉइंट बोलते हैं। इस तरह से हमने देखा कि ये इंस्ट्रूमेंट व्हीट स्टोन ब्रिज की सेटिंग के इक्विवेलेंट है और चार रेजिस्टेंसेस इसमें दिख रहे हैं पी क्यू आर एस। तो जब बैलेंस्ड कंडीशन होती है व्हीट स्टोन ब्रिज की, तब ये formula हम लोग पीछे देख चुके हैं। अब हम इसी फॉर्मूले की हेल्प से इस, इसके लिए अलग से एक formula बनाएंगे, है ना। मान लेते हैं कि ए से बी तक की जो वायर की लेंथ है वो है एल, तो बी से लेकर सी तक की वायर की लेंथ होगी हंड्रेड माइनस एल, क्योंकि ये पूरी की पूरी जो लेंथ है वो वन मीटर that is hundred centimetre है, है ना। तो हम लिखेंगे let A B is equal to L and therefore B C is equal to hundred minus L. अब हमको इसका रेजिस्टेंस चाहिए, तो वायर के लिए अगर पर यूनिट लेंथ रेजिस्टेंस मालूम हो तो हम लेंथ से मल्टीप्लाई कर लेंगे। तो लिखेंगे suppose K is resistance per unit length for wire, resistance per unit length Length for wire AC, तो उसका पर यूनिट लेंथ का रेजिस्टेंस मिल गया के, तो ए बी का रेजिस्टेंस होगा, है ना। Therefore P is equal to क्या होगा, P होगा रेजिस्टेंस ऑफ ए बी, और ए बी की लेंथ है L, इसको हम K से मल्टीप्लाई कर लेंगे तो के एल हो गया। इसी तरह से Q क्या है, यहाँ पे Q जो है वो BC wire का रेजिस्टेंस है, resistance of BC, BC की लेंथ कितनी है, 100 माइनस L into K। इस तरह से हम P अपॉन Q का रेशियो निकाल लेते हैं, है ना। तो अब ये जो वैल्यू है, ये वैल्यू को इस फॉर्मूले में रख देंगे तो क्या बनेगा लेफ्ट में, P upon Q that is L K upon 100 minus L into K is equal to R upon S. इस तरह से हम इसको सॉल्व करके S की वैल्यू निकाल सकते हैं। S is equal to होगा R into hundred minus L upon L. इस फॉर्मूले में जो R है वो रेजिस्टेंस बॉक्स से निकाला हुआ रेजिस्टेंस है, जो L है वो A से लेकर B तक का लेंथ है, और जो 100 माइनस एल है वो दूसरा उसका पार्ट है लेंथ का। और गैल्वेनोमीटर में बैलेंस्ड कंडीशन होनी चाहिए तभी ये फार्मूला एप्लीकेबल है। बैलेंस्ड कंडीशन मतलब there should not be any deflection in the galvanometer और there should not be any current through this diagonal, है ना। तो अब हम यहाँ पे इस प्रैक्टिकल के बारे में डिस्कशन करेंगे। अब हम लोग method and observation table discuss कर रहे हैं for finding unknown resistance S. इसमें सबसे पहले ये एक इंस्ट्रूमेंट है, मैं Meter Bridge, जिसके बारे में हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके। इसमें इस गैप में रेजिस्टेंस बॉक्स लगा हुआ है और इन दो पट्टियों के गैप में अननोन रेजिस्टेंस लगा हुआ है। अब हम प्रैक्टिकल स्टार्ट करने के पहले सबसे पहले हम की को इंसर्ट कर देते हैं, जैसे बैटरी से करंट फ्लो होना चालू हो जाती है। अब सबसे पहले हम रेजिस्टेंस बॉक्स से कोई भी एक सूटेबल रेजिस्टेंस निकाल देंगे, जो भी उसकी वैल्यू आएगी वो इस टेबल में यहाँ पे लिख दी जाएगी, है ना। मान लीजिए हमने उससे पाँच ओम रेजिस्टेंस निकाल दिया तो हम यहाँ पे पाँच वैल्यू लिख देंगे, ठीक। फिर हम जॉकी की हेल्प से जॉकी को स्लाइड करके इस जगह पे या उस जगह पे उसकी बैलेंसिंग कंडीशन पता करने की कोशिश करते हैं। मतलब जब गैल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन ज़ीरो हो तो वो एक लोकेशन हमको मिल जाती है। तो ए से लेकर बी यहाँ स्केल लगी होगी, हम ए बी की जो लेंथ होगी सेंटीमीटर में उसको इसमें लिख लेते हैं। मान लीजिए अगर हमको मिल गई वो 40 सेंटीमीटर में, तो वो हमने लिख लिया 40 सेंटीमीटर।
फिर अब इसके बाद जो है इसका रिमेनिंग पार्ट बी सी वो 100 से माइनस करने पे डायरेक्ट मिल जाता है। तो ये 40 हुआ तो इसको 100 माइनस एल हम कर लेंगे तो ये 60 होगा। ठीक, अब इसके बाद जो है इस फॉर्मूले में हम आर और एल की वैल्यू रखेंगे तो ये इससे हमको एस की वैल्यू डायरेक्ट मिल जाएगी। तो ये ऑब्जर्वेशन कई बार रिपीट किया जाता है और बाद में मीन वैल्यू ऑफ एस निकाल ली जाती है। Now we come to precautions. इस प्रैक्टिकल को करने में हमको क्या Precautions लेनी चाहिए? सबसे पहली जो प्रिकॉशन है वो कनेक्शंस के बारे में है। ये जो कनेक्शंस हैं इसमें, यहाँ जो स्क्रूज रहेंगे, है ना, यहाँ पे लगे हुए, बैटरी का कनेक्शन ये रहेगा यहाँ पे और दूसरा एंड यहाँ पे, ये सब टाइट होने चाहिए। टाइट नहीं रहेंगे, अगर लूज कनेक्शन होंगे तो वहाँ पे बीच में रेजिस्टेंस आ जाता है और कनेक्टिविटी अच्छी नहीं रहती, जिससे जो रीडिंग है वो सही नहीं आएँगी। नेक्स्ट प्रिकॉशन है जॉकी के बारे में। तो jockey should not be rubbed, है ना। नेक्स्ट प्रिकॉशन हम देखते हैं, jockey should not be rubbed. मतलब जब हम इसका बैलेंस पॉइंट पता करते रहते हैं तो जॉकी को टच करके देखना चाहिए, लेकिन रब नहीं करना चाहिए। अगर हमको दूसरी जगह लगाना है तो उसको फिर से हटा के यहाँ पे कांटेक्ट करेंगे, या फिर से और एक दूसरी जगह पे पता लगाना है तो इस तरह से जॉकी को हटा हटा के देखना चाहिए। जनरली यहाँ पे कॉमन मिस्टेक ये होती है, लोग जॉकी को इस तरह से स्लाइड करने लगते हैं, तो स्लाइड करने से वायर का साइज चेंज हो जाएगा और वायर डैमेज हो जाएगा। क्रॉस सेक्शनल एरिया चेंज होने की वजह से उसका रेजिस्टेंस भी चेंज हो सकता है। Now we come to the third precaution. इसमें थर्ड प्रिकॉशन ये है कि जो की है या जॉकी है, इसको बीच-बीच में डिस्कनेक्ट कर लेना चाहिए। अगर हम लगातार की को इंसर्ट करे रहेंगे और जॉकी को प्रेस करे रहेंगे तो करंट लगातार फ्लो होती रहेगी और वायर गर्म होके उसका रेजिस्टेंस चेंज हो सकता है, है ना। तो कीज और jockeys and jockey should be connected only at the time of observation. केवल रीडिंग लेते समय ही इसको जोड़ना है, फिर से डिस्कनेक्ट कर देना है, बार-बार उसको डिस्कनेक्ट करके रखना है, है ना। तो इसमें दो साइड इफेक्ट पॉसिबल हैं, एक तो बैटरी डिस्चार्ज हो जाती है जल्दी और दूसरा ये वायर गर्म हो जाती है जिससे इसका रेजिस्टेंस चेंज हो सकता है।